नमस्कार दुरूस न्यूस में आप सभी का स्वागत है हम पहुंच गए है कुन्नूर कुन्नूर एक ऐसी जगह है जो की ऊटी से 20 किलोमेटर पहले है कुन्नूर ऊटी नीलगरी ये पूरे जितने भी पहाड है ये सब चाय के बगानों से भरे पड़े है जहां पे मैं खड़ ये पूरा जितना भी इलाका है ये सिर्फ चाय के बगानों से है महनत जो आज हम कर रहे हैं आपकी प्याली तक जो चाय पहुंचती है वो कैसे पहुंचती है इन पत्यों से निकल कर और जो खरीदते हैं अब चाय वो आखिर बनती कैसे हैं जो यहां पर लोग काम करते हैं वो तकरीबन तकरीबन 30 किलो पतियां हर प्रती आदमी चुनता है 15 दिन में एक बारी इस पूरी प्लांट के कटाई करने पड़ती है 30 किलो जब चुनते हैं उसके लिए उनको जो बहनताना मिलता है वो है 260 रुपए और जो प्लांट है ये इसके बारे में भी आपको बतान नहीं दिया जाता है हम आपको लिए चलते हैं उस फाक्ट्री में जहां पर अंतिम जो पूरा प्रॉसर्स होता है चाय बनाने का वो कैसा होता है आपकी प्याली तक पहुंचने से पहले इन पतियों को क्या-क्या देखना पड़ता है क्या-क्या इनको सहना पड़ता है वो देखते हैं आईए जगह होती है जहां पर लीफ जो पते हैं यानि जो चाय की पतियां है वो यहां पर आती है बागानों से सीधे और यहां पर उनको सुखाया जाता है यह पूरा जो चार्ट जो ट्रफ्स हैं इस पर इन पतियों को पहला दिया जाता है और इस पत इसके पीछे जो है बड़े से 14 दिन के जो पत्तियां होती है उन्ही को होता है हम नीचे जाके अगली मशीन में देखते हैं कि वहां पर क्या होता है देखिए जो पत्तियां हमने उपर से डाली थी वह इस मशीन के दौरा आ गई है नीचे अब यहां क्या काम होता है वह हम आपको बताते हैं यह जो पत्तियां हमारी उपर से आई थी वह एक तरह का जो क्रशर है, इस क्रशर में कटती है, कटने के बाद एक और दो filtration process होता है, जहां पर जो पत्यों उपर से कटके आ रही है वो यहां पर आके गिरती है, यह एक और जगह है, जहां पर उस पत्यों को दबाया जाता है, पिछकाया जाता है, और यह जो condition है यह हमारी पत्यों को लगबग इस तरह से दिखती है, ठीक है, यह जो process है यह चार दफा होता है, यहां से यह पत्यों एक और बार shredder में जाती है shredder पे जाने के बाद इसको चार stage से गुजरना पड़ता है, हर stage में एक तरह से दबाब होता है, और हर बार पत्यों का जो texture होता है, वो और महीम होता चला जाता है आप देख सकते हैं, वहां पर बड़ी पत्यों थी फिर छोटा फिर छोटा और यह और बारीग होती चली गई चौथे stage में जब यह पहुंचती है, तब इसको एक belt के जरीए, यहां पर एक बड़ा सा cylindrical छनी के तरह है, जो आप देख पा रहे हैं इसमें इसको सुखाया जाता है, ड्रायर कहते हैं इसको, बहुत बड़ा एक ड्रम है, जिसके अंदर वह पिसी हुई जो पत्यों थी, उन पत्यों को सुखाया जाता है जब ये एक तरह से लगभग इसकी नमी जब निकल जाती है तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा सा भुरुबुरा सा हो जाता है अच्छा यहां से ये जो पतियां है ये इस बेल्ट के जरिए फर्मेंटेशन प्रॉसस के लिए जाती है फर्मेंटेशन जो है तकरीबन दो घंटे के लिए यहां पर फर्मेंट करना पड़ता है और ये फिर बेल्ट के दुआरा वहां से एक पतली सी लाइन सी बन जाती है फर्मेंटेशन का मतलब दुस्द ये ही है इसको थोड़ा सा और जैसे आप खमीर उठाते हैं किसी भी आटे में उस तरह से चाई के पतियों में भी खमीर उठाया जाता है ठीक है पतियों का रंग जो है धीरे धीरे बदलने लगता है और यहां से जब ये फर्मेंट हो जा लेकिन अभी भी जो मैं देख पा रहा हूँ यह गीली है और इसमें खुश्बू बिल्कुल नहीं है तो अभी भी यह पत्यां जो एक गीली है अब यहां से आप देख सकते हैं इस बेल्ट के द्वारा जो फर्मेंटेट पत्यां है वो जा रही है रोस्टर की तरफ अब यह बड़ा सा एक रोस्टर है इसको रोस्टर कहते हैं यह लोग यह जितनी भी नमी थी एक तरह से सूखे तवे पर उसको पहला के उसको रोस्ट करने का एक प्रॉसस है यहां पर आप देख सकते हैं पत्यों की जो शकल है वो दिखने लगती है जो पूरा प्रॉसस है इसको 240 चालेस फेरन हाइट पर गरम किया जाता है यहां से आप इसको घ्रेडिंग पर भेजा जाता है रोस्ट हो चुकी है वो इस के जरीए अंदर आती है यहां पर आप देखें तो इसमें डस्ट भी है और चाय पत्ति भी है यहां से पत्यों को उनके आकार उनके रंग के सामान्य सा होता है लेकिन जो इनके आकार होते हैं उसी के मद्दे नजर इनको अलग-अलग श्रेणी में रखा जाता है अंततह ये वो मशीन है जहां पर एक तरफ पती छटती है और एक तरफ ड़स चला जाता है जो बड़े-बड़े दाने हैं वो यहां पर आ जाते हैं और यह जो है आपको माकेट में मिलने वाली चीज हे और चोटे दाने होते हैं जज़र पाॉडर नूमा चीज होती है इसको टस्ट कहा जाता है यह वो है तो इसके बाद इसके बाड तो ऑन इसे भी बड़े पत्ते होते है इनको चार उसमें बाटा गया है पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा यानि जो सबसे महीम है वो ये है आप देख सकते हैं ये दाने इसके बाद इसी तरह से साइस के हिसाब से अलग-अलग-अलग-अलग पत्यां बनती है तो यहां खतम होती है इस चाय की कहानी जो एक पत्ती से शुरू होके यहां तक पहुँची है यहां से फैक्ट्रियों में जाएगी पैकेट्स में आके आपके दुकानों तक पहुँचेगी और वहां से आपके सुभा की प्याली में सज जाएगी वो जो सामने आप पहाड देख रहे है वहां पर इस चाय की शुरूवात होई थी यानि वहां से हमने सुभा जो है चाय की पत्तियां तोड़ी थी उन पत्तियों का जो सफर है वो धीरे-धीरे फैक्ट्री में आके रुकता है उनकी छटाई होती है, कटाई होती है उनको तमाम तरह के प्रोसेसे से गुजरना पड़ता है और तब जाके हमें चाय मिलती है और वो चाय है ये हम भी अपने प्रोग्राम का समापन यहीं करना चाहेंगे इस खुबसूरत शाम और इस अच्छी सी चाय के साथ बने रहे हमारे साथ दुरूस्ट न्यूस जो आपको वो तमाम खबरे दिखाता है जो सीथे आपकी जड़ों से जुड़े होती है सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको तमाम खबरे मिलती रहें जो हम सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाते हैं नमस्कार तब तक मैं चाय पीता हूँ आप सब्सक्राइब करते रहें